मैं चाहता हूं एक बार फिर जोरदार तालियों के साथ स्वागत हो bhagwant mann जी का, punjab के मुख्यमंत्री, aam aadmi party के बड़े नेता। इस वक्त आपके कंधों पर बहुत बड़ी जिम्मेदारियां हैं मान साहब, इसका अंदाजा है हमें, इसलिए बहुत बहुत शुक्रिया टीवी नाइन भारतवर्ष के सत्ता सम्मेलन में आने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद, दिल की गहराइयों से आपका चंडीगढ़ में स्वागत भी है, होस्ट भी हैं हम, और पंजाबी जो है अपनी हॉस्पिटैलिटी के लिए माने जाते हैं, तो आपका भी और लाखों आपके जो दर्शक हैं वो देख रहे हैं, जहां भी देख रहे हैं, सबको मेरी तरफ से नमस्कार, सत श्री अकाल।
मान साहब, पहला सवाल इसी से शुरू करते हैं कि इस बार आपने जो नारा दिया है थर्टीन जीरो का, तेरह शून्य, ये बड़ा चर्चा में है, सुर्खियों में है। ये इतना कॉन्फिडेंस कहां से आ रहा है? दो हज़ार बाईस वाली जो परफॉर्मेंस है वो कैसे आप उम्मीद कर रहे हैं कि लोकसभा चुनावों में भी आप रिपीट कर सकते हैं?
ये कॉन्फिडेंस लोगों से आता है। मैं पब्लिक में जाता हूँ, मैं आज भी जाऊँगा, दो जगह पे आज भी जाना है। मैं कस्बे में जाता हूँ, शहर में जाता हूँ, गांव में जाता हूँ, तो लोगों का एक ही नारा है कि हमने नफरत की राजनीति, हमने धर्म और समाज की राजनीति नहीं करनी है। जो आप राजनीति कर रहे हो, काम की राजनीति, हम इसको और आगे बढ़ाना चाहते हैं। तो तेरह जीरो वहां से निकला है, क्योंकि punjab के लोग हैं वो जब फैसला लेते हैं बस ले लेते हैं, और कोई भी मूवमेंट हो देश में, चाहे वो आज़ादी की मूवमेंट हो, चाहे वो आ, हरी क्रांति हो जब अनाज की कमी हो गई थी देश में, चाहे वो कोई भी इनकलाब हो, punjab लीड करता है। सबसे पहले punjab लीड करता है। इवन aam aadmi party के दो हज़ार चौदह में चार हरे रंग के पत्ते, aam aadmi party के पेड़ पर चार हरे रंग के पत्ते punjab से हुए थे, जब मैं भी चुना गया था। तो नई नए इनकलाब को, नई बात को, नए आइडियाज को पंजाबी बहुत पसंद करते हैं और चाहते हैं कि लीड करे। तो इस बार लोकतंत्र को और संविधान को बचाने की इलेक्शन है ये। आज संविधान खतरे में है, संविधान को बदलने की बातें हो रही हैं, लोकतंत्र की धज्जियां उड़ा के रख दी हैं दस साल में। तो अभी भी सवाल जब आएगा आने वाले पचास साल में कि भारत के लोकतंत्र को और संविधान को बचाने में सबसे बड़ा योगदान किसका था, तो तेरह जीरो के साथ punjab का नाम सबसे पहले आएगा।
मान साहब, संविधान का आपने जिक्र कर दिया, संविधान खतरे में है कैसे?
जी, संविधान की कोई बात मानते हैं क्या? सुबह चार बजे उठकर किसी गवर्नर को जगाकर संविधान की कसम खिलाकर मुख्यमंत्री बना दिया सुबह चार बजे। कोई संविधान की बात मानी? वही संविधान के अनुसार सुप्रीम कोर्ट ने पांच जीरो का फैसला दिया कि सर्विसेज जो हैं दिल्ली में इलेक्टेड गवर्नमेंट के पास होनी चाहिए, अरविंद kejriwal के। इन्होंने पांच बजे कचहरी बंद हुई, कोर्ट बंद हुई, छह बजे ऑर्डिनेंस लाके उस ऑर्डिनेंस को सभी जो विपक्ष के एम पी थे उनको बाहर निकाल के सस्पेंड करके मतलब हफड़ा दफड़ी में पास करवा लिया। जैसे हाँ वाले हाँ कहें, ना वाले ना कहें, हाँ वालों की जीत हुई, हाँ वालों की जीत हुई, चलो चलो पास। और जिस शहर में बैठे हो सबसे ज्यादा धज्जियां इस शहर के मेयर चुन चुनने के समय आपने देखी होंगी। कैसे हो चंडीगढ़ के मेयर का चुनाव कैसे हुआ था? छत्तीस वोट थे, मात्र छत्तीस, पैंतीस काउंसलर, एक M P, sitting M P Kiran Kher थे।
जी।
तो छत्तीस वोट गिनने में आठ वोटों का घोटाला हो गया। कैसे गिन रहा था वो? कैमरे लगे हुए थे, शुक्र है ये पकड़े गए, कैमरे लगे हुए थे, कामयाब नहीं हो पाई उनकी ये स्कीम। कैसे गिन रहा था? छत्तीस वोट को चोरी से गिन रहे हो। छत्तीस का मतलब छत्तीस में से आठ कर दिए खराब, इसका मतलब पच्चीस परसेंट खराब कर दी। मुझे दुख इस बात का है, खुशी है कि मेयर बन गया आम आदमी पार्टी का, लेकिन चिंता इस बात की है अगर छत्तीस वोट में से ये पच्चीस परसेंट का घोटाला कर सकते हैं तो चार जून को बानवे करोड़ वोट गिने जाएंगे, तब क्या करेंगे ये? जीत लो, लोकतंत्र से जीत लो, हमें लोगों का फतवा हम सर माथे पे लेंगे। लेकिन ये जब सुप्रीम कोर्ट गए, माननीय चीफ जस्टिस साहब ने कहा बोर्ड निकालो कहां है, तब जब देखा गया तो आठ की आठ वोट आम आदमी पार्टी की थी।
हम्म जी,
तो उन्होंने कहा कि ये वोट गिने जाएंगे, वैलिड हैं। और पहली बार हुआ जुडिशियल हिस्ट्री में कि चीफ जस्टिस ने किसी शहर का मेयर अनाउंस किया कि इसका मेयर ये होगा, तो संविधान खतरे में नहीं है।
हम्म तो संविधान की रक्षा करने वाली एजेंसियां, हमारी न्यायपालिका, वो भी तो इसी देश का हिस्सा है।
तो ये संविधान की बातें कर रहे हैं।
जब ये कहा जाता है कि ये तीसरी बार सत्ता में आए तो संविधान बदल देंगे, फिर आरक्षण खत्म हो जाएगा, फिर चुनाव नहीं होगा, ये आखिरी बार वोट डालने का मौका है, तो बीजेपी ये कहती है, प्रधानमंत्री मोदी ये कहते हैं कि भाई देखो ये हार का डर है, इस वजह से ये विपक्ष, ये इंडिया गठबंधन वाले जनता में भ्रम फैला रहे हैं, डरा रहे हैं उन्हें।
<laughs> मोदी जी कह रहे हैं कि वो डरा रहे हैं लोगों को। दस साल राज किया बिना विपक्ष के लगभग, जो थे विपक्ष वाले सस्पेंड कर दो, एक दिन में डेढ़ डेढ़ सौ एम पी भी सस्पेंड किया। दस साल, और दस साल के बाद मंगलसूत्र से लोगों को डराकर अगर वोट मांगने पड़ रहे हैं तो ये शर्म की बात है।